हरियाना के कर्णाल में कर्णाल से कई बार सांसद रहे स्वर्गिया पंडित चिरंजी लाल शर्मा की पुन्यति थी मनाई गई इस अवसर पर गवर्निमेंट कॉलेज सेक्टर 14 में उनके पुत्र पूर्व स्पीकर कुल्दीप शर्मा द्वारा पुष्प अर्पित कर श्रधानजली दी गई साथ ही उनके कारेकाल में किये गए कर्णाल में विकास कार्यों की चर्चा की गई कर्णाल की तरक्की में उनके योगदान को याद किया गया गौर तलब है कि पंडित चरंजी लाल शर्मा कर्णाल से चार बार सांसद रहे और हमेशा जनता के बीच में रहकर लोगों की आवाज उठाते रहे इस अफसर पर कुलदीप शर्मा ने श्रधानजली देने के उपरांत बोलते हुए कहा कि पंडित जी सादा जीवन एवं उच्च विचार रखने वाले नेता थे एवं कॉंग्रेस पार्टी में कार्यकरताओं की बदोलत ही वह कई बार सांसद बन सके उन्होंने इस मौके पर पूर्व मुख्य मंत्री भुपेंद्र सिंग हुड़ा का धनेवाद किया जिन्होंने गवर्निमेंट कॉलेज सेक्टर 14 के नाम को पंडित चिरंजी लाल शर्मा के नाम से रखने का सहीयोग किया था इस मौके पर पूर्व मंत्री भीम सेन महता, ललिद बुटाना, जोगिंदर चोहान, नरिंदर जोगा, अशोक खुराना, पूर्व विधायक राकेश कामबोज, हरी राम शब्बा आदी मौजूद रहे उननिस सो बावन से लेकर आज, उननिस सो बावन से दो हियार पीस में हम बैठे हैं, कोई ऐसा इलेक्शन नहीं है, आपाई जाहे जमाने, जब तुह हो, जाहे हम जीते हो चाहारे हैं, जो इस इलेक्शन को हम नहीं ना लगा, सन बावन से आज तक, कोई चुनाओ, वीस परिवार लड़ चुका है, लेकिर कितने चुनाओं लड़े, कितने से साल वह मेंबर पाल्यामेट रहे, ये महतपून नहीं था, ये महतपून था, कि वह किस प्रकार के वेक्टिता उनका, और उन्होंने अपने कारे काल में किस प्रकार से अपने कर्तबों का निर्वान कि ऐसे ही लिटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल एटी बंक्वेट एंटर्प्राइब